हेलो गाइस, आप सभी का आपके अपने चैनल माई zigzag art में स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रश्नों की, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। बेसिक प्रश्नों की आज हम बात करेंगे जो आलेखन पर आधारित प्रश्न हैं। और हमें कई एग्ज़ाम में ये प्रश्न मिल भी जाते हैं, लेकिन ये ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। कई कई एग्ज़ाम में हमें ये इसमें से कुछ ना कुछ हमें मिल जाता है। तो आज हम आलेखन पर आधारित जो प्रश्न हैं वो उनको देखेंगे। यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे लिखा है ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूँ, जो ये आप प्रश्न देख रहे हैं इसमें सौ प्रश्न हैं। आज हम बात करेंगे पचास प्रश्नों पर उत्तर सहित। तो आज हम पचास प्रश्न देखेंगे। पहला जो है, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं। तो ओस्टवाल्ड आपको सभी को पता होना चाहिए, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं। तो इसमें आठ रंग होते हैं। हमें प्रश्न से ही पता चल रहा है कि ओस्टवाल्ड, तो ओस्ट से ही हमें आठ पर हमें टिक कर देना है। तो ओस्टवाल्ड के चक्र में कितने रंग होते हैं? आठ रंग होते हैं। फिर पहला जो है बहुत ही बेसिक प्रश्न है ये, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो आप सभी को ये पहले से ही पता होगा कि इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, तो यहाँ पे लिखा है सात रंग। तीसरा है, प्राचीन भारतीय पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? प्राचीन भारतीय पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? तो ये तीन रंग होते हैं। चौथा है, रंगों के नवीन पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? तो ये चार होते हैं। एक बार हम फिर से देख लेते हैं। रंगों के की नवीन पद्धति के अनुसार प्रारंभिक अथवा मुख्य रंग कितने माने जाते हैं? तो ये चार होते हैं। पांचवा है, नवीन रंग पद्धति के अनुसंधानकर्ता कौन थे? नवीन रंग पद्धति के अनुसंधानकर्ता कौन थे? तो ये थे ओस्टवाल्ड। ओस्टवाल्ड जो थे इन्होंने ही ओस्टवाल्ड के रंग चक्र बताए थे, जिन उसमें इन्होंने रखे थे आठ रंग। तो ये ओस्टवाल्ड का ही प्रश्न बनता है, इन्होंने ही ओस्टवाल्ड चक्र बनाया था, उसमें इन्होंने आठ रंग बताए थे।
फिर है छठा, इनमें से शीतल रंग कौन सा है? तो आपको पता होना चाहिए, लाल जो होता है ये ठंडे नहीं रंग होते हैं, ना नारंगी होता है, बैंगनी नहीं होता। तो अगर हम शीतल यानी कि जो ठंडा रंग माना जाए तो हरा माना जाता है, तो शीतल रंग हरा है। उष्ण रंग कितने होते हैं? तो उष्ण रंग चार होते हैं, तो आप चार देख रहे हैं। तटस्थ रंग कितने होते हैं? तटस्थ रंग दो होते हैं। द्वितक द्वितीयक रंग कितने होते हैं? द्वितीयक रंग चार होते हैं। नंबर दस, खनिज रंग कौन सा है? तो गेरू, रामराज, पेवड़ी, एक्रिलिक। तो इसमें से जो खनिज रंग है वो एक्रिलिक है, तो आप एक्रिलिक पे टिक लगा सकते हैं। आप इसको अगर आपको ये इम्पोर्टेंट लगे तो आप इसको नोट कर लेना किसी नोटबुक में, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। जो ग्यारहवां है, रेखाएँ कितने प्रकार की होती हैं? तो रेखाएँ आप लगा सकते हैं, दो प्रकार की रेखाएँ होती हैं। यहाँ पे रेखाएँ पूछी है, यहाँ पे मुख्य रेखाएँ नहीं बताई गई हैं, तो आप रेखाएँ जब पूछे रेखाएँ कितने प्रकार की होती है, तो रेखाएँ दो होती हैं, दो प्रकार की, तो उस पर आप लगा सकते हैं। जो बा, बारहवां है प्रश्न, निम्न में से गर्म रंग कौन सा है? तो हमने पहले से ही बता दिया था, जो ठंडा रंग होता है वो हरा होता है, नीला रंग होता है और काला होता है। तो लाल जो रंग है वो गर्म रंग माना जाता है। प्रश्न नंबर तेरह, ठंडे प्रभाव वाला रंग कौन सा है? तो ठंडे प्रभाव वाला जो रंग है वो नीला रंग माना जाता है। तटस्थ रंग कौन से हैं? तो तटस्थ रंग सफ़ेद होता है, काला होता है, क्योंकि हम लाल और नीला, नारंगी, बैंगनी में मिलाने से हम हमें दूसरा रंग प्राप्त होता है। तो यहाँ पूछ रहा है तटस्थ रंग कौन से होते हैं, तो ये सफ़ेद होते हैं और काला होता है। इनको मिलाने से हमें अनेक प्रकार के रंग मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से द्वितीयक रंग कौन सा है? तो निम्नलिखित में से द्वितीय रंग जो है नारंगी है, क्योंकि पीला, नीला, लाल ये प्राथमिक रंग माने जाते हैं। हमें जब किसी रंग में दूसरा रंग मिलाने से हमें जो रंग प्राप्त होता है उसको हम कहते हैं द्वितीयक रंग। तो हमारा नारंगी है, जो कि अगर हम लाल और पीला रंग मिलाएँ तो हमें नारंगी प्राप्त होता है, तो ये हमारा द्वितीयक रंग बन जाएगा।
प्रश्न नंबर सोलह, लाल रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वह नारंगी हो जाए? तो मैंने आपको यहाँ पे पहले ही बता दिया है कि पीला और लाल रंग मिला देंगे तो हमारा जो है रंग नारंगी हमें प्राप्त हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्रह, निम्न में से कौन सा इंद्रधनुष का रंग नहीं है? तो आप सभी लोगों ने देखा होगा, इंद्रधनुष को देखा होगा, तो इंद्रधनुष में आप ध्यान देंगे तो इंद्रधनुष में यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा रंग नहीं होता है, तो हमें भूरा रंग जो होता है हमें इंद्रधनुष में नहीं मिलता है। प्रश्न नंबर अट्ठारह, नीले रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वह बैंगनी हो जाए? तो हमें अगर बैंगनी रंग प्राप्त करना है तो उसमें हमें लाल रंग मिलाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखा है नीले रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए कि वो बैंगनी हो जाए, तो हम लाल रंग को मिलाएँगे तो जिससे हमें बैंगनी रंग प्राप्त हो जाएगा। प्रश्न नंबर उन्नीस, कौन सी पेंसिल से बनाई रेखा अधिक काली होगी? तो आप यहाँ पे देख रहे हैं टू बी, क्योंकि H B to H H B जो सबसे अधिक काली रेखा हमें प्राप्त करने के लिए जो हम पेंसिल यूज़ करते हैं तो टू बी होती है। उससे भी अगर हमें डार्क लेनी है तो टू बी आती है, फोर बी होती है, सिक्स बी होती है, एट बी, टेन बी, इसी तरीके से और भी पेंसिलें होती हैं जिससे हमें अधिक रेखा काली मिल सकती है। तो यहाँ पे टू बी आप देख रहे हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस, आसमानी आसमानी का विरोधी रंग कौन सा है? तो आसमानी का विरोधी रंग नारंगी होता है। प्रश्न नंबर इक्कीस, लाल का विरोधी रंग कौन सा है? तो लाल का विरोधी रंग जो होता है वो समुद्री हरा होता है। प्रश्न नंबर बाईस, लाल रंग से कौन सा भाव प्रकट होता है? तो लाल रंग से आ, कौन सा भाव प्रकट होता है? तो ये लाल रंग जो होता है वो प्रेम, युद्ध और खतरा खतरा का प्रतीक होता है। तो लाल रंग हमारा अगर पूछा जाए कौन सा भाव प्रकट करता है या किसका प्रतीक होता है, तो ये प्रेम, युद्ध और खतरा का प्रतीक होता है। प्रश्न नंबर तेईस, बैंगनी रंग से कौन सा भाव प्रकट होता है? जो बैंगनी रंग है उससे कौन सा भाव प्रकट होता है या इस इसका प्रतीक क्या है? तो आमोद प्रमोद पर आप टिक लगा सकते हैं। यहाँ पे लिखा है आमोद प्रमोद।
प्रश्न नंबर चौबीस, अच्छे आलेखन के कितने गुण या सिद्धांत होते हैं? अच्छे आलेखन के कितने गुण या सिद्धांत होते हैं? तो ये पाँच होते हैं। प्रश्न नंबर पच्चीस, शांति का प्रतीक रंग कौन सा है? तो शांति का प्रतीक रंग हमारा सफ़ेद है। तो आपने हमारे देश का जो झंडा होता है तिरंगा, जिसमें तीन रंग होते हैं, चक्र को छोड़कर जो तीन रंग होते हैं, आपने देखा होगा नारंगी होता है, सबसे ऊपर नारंगी होता है, बीच में सफ़ेद होता है और लास्ट में जो होता है नीचे वो हरा होता है। तो लाल हमारा प्रतीक होता है बलिदान का, जो प्रेम का जो होता है लाल रंग होता है, और जो बीच में सफ़ेद रंग है वो हमारा शांति का प्रतीक रंग होता है। यहाँ पे पूछा गया शांति का प्रतीक रंग तो सफ़ेद होता है। जो नीचे हमारे झंडे में रंग दिया होता है वो हमारे देश के विकास के लिए, यानी कि जो विकास होता है हमारे देश में हरियाली, उसका प्रतीक होता है। प्रश्न नंबर छब्बीस, वीरता का प्रतीक रंग कौन सा है? तो वीरता का प्रतीक रंग हमारा जो होता है वो नारंगी होता है। प्रश्न नंबर सत्ताईस, रंग संगति कितने प्रकार की होती है? तो रंग संगति छह प्रकार की होती है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, नारंगी का समीपस्थ रंग कौन सा है? नारंगी का समीपस्थ रंग कौन सा है? तो पीला है। आपने ओस्टवाल्ड का जो चक्र होता है आपने देखा होगा उसमें आठ रंग होते हैं, तो उसमें रंग दिए होते हैं आठ प्रकार के। तो जो सबसे उसका नारंगी का जो पड़ोसी रंग होता है वो पीला होता है। तो आप पीला पे टिक लगा सकते हैं, अगर इम्पोर्टेंट लगे तो आप अपने इसके नोट्स बना सकते हैं। प्रश्न नंबर उनतीस, आदर्श रंग कितने होते हैं? तो आदर्श रंग आठ होते हैं। प्रश्न नंबर उनतीस, प्रश्न नंबर तीस, हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो आपने देखा होगा हरा जो हम जिसको ठंडा रंग कहते हैं, तो हरा रंग जो हमारे आँखों पर प्रभाव डालता है तो ठंडा प्रभाव डालता है। प्रश्न नंबर इकतीस, कौन सा आकार आलेखन के लिए उपयुक्त होता है? तो आपने आलेखन भी बनाए होंगे, तो आलेखन में त्रिकोणी आलेखन बनते हैं, आयत के आकार वो आलेखन बनते हैं और वृत्त में भी आलेखन बनाए जाते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि हम ये सभी आलेखन उपयुक्त कर सकते हैं या बना सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा कौन सा आकार आलेखन के लिए उपयुक्त होता है, ये सभी होते हैं, त्रिकोण, आयत, वृत्त। प्रश्न नंबर बत्तीस, चारकोल क्या है? आपने देखा होगा चारकोल एक पेंसिल भी आती है जो बहुत ही डार्क होती है, चारकोल पेंसिल, और बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो चारकोल एक ग्रेफाइट होता है जो हमारी पेंसिल जिससे बनती है, वो हमारा एक प्रकार का पत्थर होता है जिसको हम ग्रेफाइट कहते हैं। तो पेंसिल हमारे ग्रेफाइट से बनी होती है। प्रश्न नंबर तैंतीस, एक आलेखन में साधारणतया किस प्रकार के रंगों का प्रयोग होना चाहिए? एक आलेखन में साधारणतया किस प्रकार के रंगों का प्रयोग होना चाहिए? तो हल्के आकर्षक रंग। प्रश्न नंबर चौंतीस, आलेखन का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो उसे संपूर्णता प्रदान करता है। आलेखन का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो उसे संपूर्णता प्रदान करता है, तो लयात्मक सुंदर रेखाएँ। तो उसमें हम जब सुंदर सुंदर लयात्मक जब हम बनाते हैं रेखाएँ इस तरीके से, इस तरीके से जब हम बनाते हैं लयात्मक, तो वो सुंदर रेखाएँ आलेखन का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है। प्रश्न नंबर पैंतीस, किनारे का आलेखन किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो आप सभी लोगों ने जब हम छोटे क्लासों में होते हैं तो हमने बनाया होगा साड़ी का किनारा जिसको कहते हैं, आम बोल चाल की भाषा में किनारे का जो साड़ी का जो किनारा होता है तो वो हम लोगों ने बनाया होगा। तो यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा है किनारे का आलेखन किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो हमारा उत्तर है साड़ी की किनारी के लिए। प्रश्न नंबर छत्तीस, चित्रकला में कितने माध्यम रंग के प्रयोग होते हैं? प्रश्न नंबर छत्तीस, चित्रकला में कितने माध्यम रंग के प्रयोग हो, प्रयोग होते हैं? तो दो होते हैं। प्रश्न नंबर जो सैंतीस है, सैंतीस, फर्श के मध्य को सजाने के लिए सामान्यतया कौन सी इकाई का प्रयोग करते हैं? फर्श के मध्य जो हमारा फर्श का जो सेंटर होता है उसको सजाने के लिए हम किस इकाई का प्रयोग करते हैं? तो फूल, पत्तियों तथा कलियों से हम उस फर्श के सेंटर को सजाते हैं, फूल, पत्तियों तथा कलियों। तो ये बेसिक प्रश्न है और जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप इसको लिख सकते हैं और इसको ये बहुत ही आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेंगे। तो आप इसका एक अपनी डायरी में इसको नोट कर सकते हैं। प्रश्न नंबर अड़तीस, रंग माध्यमों में सबसे पारदर्शी कौन होता है? रंग माध्यमों में सबसे पारदर्शी कौन होता है? तो वाटर कलर। तो रंग माध्यमों में सबसे पारदर्शी कौन सा होता है? तो वाटर कलर आप लगा सकते हैं अब टिक, क्योंकि ये पारदर्शी रंग होता है वाटर कलर। प्रश्न नंबर उनतालीस, जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उपयुक्त होता है? जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उपयुक्त है? तो हमें वॉटमैन जो एक पेपर आता है उस पे हमें चित्र जो होता है जल रंग का चित्र बनाना चाहिए। वॉटमैन का जो पेपर होता है बहुत ही अच्छा होता है वाटर कलर के लिए। जल रंग का मतलब हो गया वाटर कलर। तो वाटर कलर का जब हम, जब भी हम चित्र बनाएं तो हमें वॉटमैन का जो पेपर आता है उसका यूज़ करना चाहिए, क्योंकि और भी जो पेपर होते हैं तो जब हम उस पर वाटर कलर का चित्र बनाते हैं तो उसमें से हमें कार्बन छूटने लगता है। तो हमें जब भी वाटर कलर का चित्र बनाएं तो हमें वॉटमैन का पेपर यूज़ करना चाहिए। प्रश्न नंबर चालीस, प्राइमरी रंग कौन से हैं? प्राइमरी रंग कौन से हैं, यानी कि प्राथमिक रंग। तो हमने पहले भी बता दिया था प्राथमिक रंग लाल, नीला, पीला, ये हमारे प्राथमिक रंग कहलाते हैं, यानी कि प्राइमरी रंग। प्रश्न नंबर इकतालीस, आलेखन कितने प्रकार का होता है? आलेखन जो होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। अ, मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी आलेखन के ऊपर, तो आप उसमें जाकर देख सकते हैं आलेखन के प्रकार। उसमें मैंने बताया था एक ज्यामितीय आलेखन होता है, सूक्ष्म आलेखन होते हैं और भी कई तरह के आलेखन होते हैं। उसमें मैंने बताए थे चार प्रकार के आलेखन, तो आप उनके नाम देख सकते हैं मेरी पिछले वाली वीडियो में। प्रश्न नंबर बयालीस, किसी प्राकृतिक आलेखन को किस प्रकार आकर्षक बनाएंगे? किसी प्राकृतिक आलेखन को किस प्रकार आकर्षक बनाएंगे? तो पत्तियों द्वारा। जब हम किसी प्राकृतिक आलेखन बनाते हैं, यानी कि जब हम फूल पत्तियों से हम उसको सजाते हैं, कलियों से सजाते हैं, तो वो हमारा प्राकृतिक आलेखन बन जाता है। तो ये प्राकृतिक आलेखन है और ये जो प्राकृतिक आलेखन है ये इसका ही एक भाग है। आलेखन के यहाँ पे पूछ रहा है कितने भाग होते हैं, चार। चार में से ये भाग है प्राकृतिक आलेखन। प्रश्न नंबर तैंतालीस, प्रसन्न प्रसन्नता और समृद्धि का रंग कौन सा है? प्रसन्नता और समृद्धि का रंग कौन सा है? हरा। तो ये हरा है। जो हमारे झंडे, हमारे देश के का जो झंडा है तिरंगा, उसमें जो हमारा नीचे वाला रंग है वो हरा है, वो हमारा प्रसन्नता और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। प्रश्न नंबर चौवालीस, रंगों के कितने गुण होते हैं? रंगों के कितने गुण होते हैं? तो रंगों के तीन गुण होते हैं।
फिर हम इधर आ जाते हैं प्रश्न नंबर पैंतालीस पर। चित्रण की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? अगर हम चित्रण की दृष्टि से बात करें कि चित्रण की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं, तो ये होते हैं चार प्रकार के। फिर यहाँ पे प्रश्न नंबर छियालीस, वस्त्र पर डिजाइन करना किस माध्यम से ठीक होगा? तो जब हम कपड़े पर अगर हम कोई सा डिज़ाइन बनाएँ या कोई जब कलर यूज़ करते हैं तो वो एक्रेलिक का कलर यूज़ होता है। जब हम कपड़े के ऊपर बनाते हैं कोई सा भी चित्र आलेखन वगैरह, तो उस पर जब रंग यूज़ होता है वो एक्रेलिक रंग होता है। तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस, किस नंबर की तूलिका से सबसे पतली रेखा अच्छी बनेगी? किस नंबर की तूलिका से, तूलिका मीन्स आप सभी को पता होना चाहिए, जिसको नहीं पता तो उसको मैं बता दूं, तूलिका मीन्स होता है ब्रश, जो हम ब्रश यूज़ करते हैं वो होता है। किस नंबर की तूलिका से सबसे पतली रेखा अच्छी बनेगी? तो वो एक नंबर की जो ब्रश आता है एक नंबर वाला, तो उससे और भी इससे भी पतले बारीक ब्रश आते हैं, तूलिका आती है जो कि ज़ीरो नंबर की भी होती है, ट्रिपल ज़ीरो वाली होती है, तो उनसे हमें पतली रेखा प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर अड़तालीस, लाल का पूरक रंग कौन सा है? लाल का पूरक रंग कौन सा है? तो हरा, यानी कि जो ओस्टवाल्ड का जो चक्र है उसमें दिया होगा, लाल के सामने जो रंग होता है वो हरा होता है, आपने देखा होगा। प्रश्न नंबर उनचास, इनमें से कौन सा रंग उदासीन रंग है? लाल, नीला, काला, बैंगनी। तो इनमें से कौन सा रंग उदासीन रंग है? तो हमारा काला रंग उदासीन रंग है। प्रश्न नंबर पचास, जो कि हमारा ये आखिरी प्रश्न है आज के लिए, आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? तो एक निश्चित आकार देने के लिए। आपको ये भी पता होना चाहिए, एक ज्यामिति आलेखन जो हमने पहले बताया था अभी कि आलेखन के कितने प्रकार होते हैं, तो चार प्रकार होते हैं, जिसमें से एक ज्यामितीय आलेखन होता है और एक प्राकृतिक आलेखन होता है और सूक्ष्म आलेखन होता है। तो और भी एक है, अब इस टाइम मुझे वो उसका नाम नहीं याद है। तो इतने प्रकार के जो आलेखन होते हैं, तो यहाँ पे पूछ रहा आलेखन में ज्यामिति का प्रयोग क्यों होता है? तो एक निश्चित आकार देने के लिए। ज्यामितीय आलेखन क्या होता है? ज्यामितीय आलेखन में हम यंत्रों का प्रयोग करके आलेखन बनाते हैं, तो जिसमें हम यंत्रों का प्रयोग करें वो ज्यामितीय आलेखन कहलाता है। तो आज के लिए हम इतना ही जानेंगे पचास प्रश्नों तक और अगली जो वीडियो होगी पचास इक्यावन से लेकर सौ तक तो हम उसमें भी बात करेंगे आलेखन से संबंधित प्रश्नों की। तो अगर ये आपको इम्पोर्टेंट लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.